Hey guys, welcome back to our channel. जैसा कि आप सबको पता है, हम यहाँ पे करते हैं तैयारी सभी राज्यों के टीटी प्रश्न पत्रों की, और फिलहाल यहाँ पे तैयारी चल रही है डेट बीटीसी के नेक्स्ट लेवल, यानी कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे ctet और उसी के साथ में अदर स्टेट टीटीज़ के, which is crucial for exams. तो चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की, जिसमें आपको गद्य पद्य भी शामिल मिल जाएंगे। तो ये जो है आपका प्रैक्टिस सेट चल रहा है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए, आइए सबसे पहले देख लेते हैं, निर्देश दिया गया है भाई, गद्यांश दिया है जिसको पढ़ के आपको जो है प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो एक काम करना है भैया आपको बढ़िया सा कि भाई इसको जो है पहले रीड आउट कर लेना है, सारा गद्यांश क्या दिया है, उसके बाद डायरेक्टली हम चलते हैं क्वेश्चन आंसर्स की तरफ, अदरवाइज़ जो है वीडियो जो है वो काफ़ी बड़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे जो है फर्स्ट पैरा तो इसका यहाँ दिया है, नेक्स्ट पैरा हम देख लेते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट पैराग्राफ जो है यहाँ पे दिया है, आप वीडियो को जो है पॉज करके रीड कर सकते हैं आराम से। और हम बढ़ेंगे यहाँ पे क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। सो पहला क्वेश्चन हमारा जो दिया गया है यहाँ पे, भाई कौन सा विकल्प जो है गद्यांश के मुख्य भाव से सबसे निकट है? साहस और खतरे, पहले घर फिर बाहर, हिम्मत और जिंदगी, हिम्मत करे इंसान तो क्या काम है मुश्किल। देखिए यहाँ पे जो गद्यांश है इसके मुख्य भाव के सबसे निकट है, इस तरीके से पूछ सकता है, पूछ सकता है कि भाई शीर्षक क्या है या फिर किस बारे में गद्यांश दिया है। इस टाइप से क्वेश्चंस पूछने का मतलब है कि भाई एग्जैक्टली जो है गद्यांश में जो गद्य दिया गया है, जो पैराग्राफ दिया गया है वो किसके अबाउट है, ठीक है। तो यहाँ पे जो दिया गया है वो है भाई कि हिम्मत करे इंसान तो क्या काम है मुश्किल, इसी के बारे में जो है ये पूरा गद्यांश, ये पूरा गद्य दिया गया है। भाई ये जो विकल्प है ये गद्यांश के मुख्य भाव के सबसे निकट है, मतलब इसका जो मीनिंग है यहाँ पे कि भाई अगर मनुष्य अगर हिम्मत कर सकता है और धैर्य के साथ कोई कार्य अगर प्रारंभ करता है तो भाई मेहनत और लगनपूर्वक अगर उस कार्य को अगर वो करता रह जाए तो भाई सफलता तो निश्चित है, चाहे वो आप हो या फिर हम। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन हमारा कहता है कि भाई किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों ही हैं, यानी कि ऐसा कोई शब्द जिसमें उपसर्ग भी हो जो पहले आता है, प्रत्यय जो पीछे लगता है, तो ये दोनों भी जो है वो किसी एक ही शब्द में है, तो वो शब्द ऐसा भाई कौन सा है? क्या प्रारंभ है, क्या सफलता है, या परिवहन, या फिर कठिनाइयाँ। तो भाई सफलता एक ऐसा शब्द यहाँ पे दिया गया है जिसके भाई आगे उपसर्ग और पीछे प्रत्यय है। चलिए ये देख लेते हैं कैसे। सफलता शब्द में जो उपसर्ग है वो है आपका, इसका देखिए सबसे पहले देख लेते हैं कि भाई मूल शब्द क्या है। इसका मूल शब्द है फल, जो बीचों बीच है, है ना, ये आपका हो जाएगा मूल शब्द। अब इसके आगे जो स लगा है, अब उस उपसर्ग के लगाने से ये बन गया है सफल।
है ना। तो ये हो गया आपका उपसर्ग। और प्रत्यय, भाई पीछे जो है वो ता प्रत्यय लग गया है तो भाई सफलता ये बन गया है, है ना। पीछे जो है वो ता प्रत्यय लगने से ये पूरा वर्ड क्या बन जाएगा, सफलता। तो ये हो जाएगा आपका प्रत्यय। मूल शब्द है आपका फल और आगे लग गया स तो हो गया सफल, तो ये हो गया आपका उपसर्ग। ठीक, तो कभी भी जब आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे ना कि भाई उपसर्ग प्रत्यय दोनों बताओ, सबसे पहले आपको मूल शब्द निकालना है। ठीक है, तो मूल शब्द जैसे ही आप निकालते हैं आपको उपसर्ग प्रत्यय या फिर जो भी है वट है सब आपको मिल जाएगा आराम से। तो आपको वही शब्द की पकड़ आनी चाहिए। अगला क्वेश्चन हमारा भाई, पर पीड़ा शब्द का गद्यांश में प्रयोग के अनुसार जो मीनिंग है वो क्या है? दूसरों से पीड़ा, दूसरों में पीड़ा, दूसरों की पीड़ा या फिर दूसरों को पीड़ा। देखिए पर पीड़ा, पर पीड़ा मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दूसरों की पीड़ा। तो यहाँ पे देखिए दूसरों, सब तो दूसरों में ही लिखा है, लेकिन दूसरों के क्या, दूसरों से पीड़ा है, में पीड़ा, को पीड़ा या की पीड़ा, दूसरों की पीड़ा। ठीक, दूसरों की पीड़ा को हम कहते हैं पर पीड़ा, यानी दूसरों के जो होती है पीड़ा वो। गद्यांश के प्रारंभ में उद्धृत कथन किसके जीवन का दर्श बना? गद्यांश से रिलेटेड है तो भाई गद्यांश पढ़ के ही इसका आंसर मिलेगा। संघर्षशील व्यक्ति रेवती रॉय के या फिर विवेकानंद के या फिर असुरक्षित महिलाओं के। तो यहाँ पे देखिए गद्यांश में जो उद्धृत कथन है ये किसी को देखने के लिए आँख की नहीं बल्कि दृष्टि की आवश्यकता होती है, है ना। हम कहते हैं ना भाई कि सूरत नहीं सीरत देखनी चाहिए, लेकिन आजकल क्या करें भाई, आँख दी है तो सूरत पहले दिखती है। तो रेवती रॉय के जीवन का दर्शन बना जो है यहाँ पे यही बोला गया है। ठीक, तो बी ऑप्शन जो है आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भाई रेवती रॉय की कैब सेवा जो है मूलतः किसके लिए है? कामकाजी महिलाओं के लिए है, महानगर के लिए है या फिर ज़रूरतमंद लोगों के लिए या फिर मुंबई के निवासियों के लिए। तो भाई रेवती रॉय की जो कैब सेवा है ना वो मतलब जो मूलतः कामकाजी महिलाओं के लिए है। ठीक, अब रेवती रॉय ने जो ये एकदम नया रास्ता जो कैब के द्वारा कामकाजी महिलाओं को सुरक्षित यात्रा का जो आश्वासन है, सॉरी आश्वासन देने के लिए जो है वो इसे चुना था। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है भाई कामकाजी महिलाओं को प्रायः नृत्य ही जूझना पड़ता है। तो भाई मनमानी करने वाले बालकों से, परिवहन की समस्याओं से, गृहस्थ की समस्याओं से या फिर परपीड़क और अपराधी लोगों से। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कामकाजी महिलाओं को महानगरों में मुँह जो आपके भाई आपके जो अपराधी तत्व या फिर परपीड़ा में आनंद लेने वाले जो लोग होते हैं उनसे रोज जूझना पड़ता है, यानी कि परपीड़क और अपराधी लोगों से। ठीक है, तो यहाँ पे कामकाजी महिलाओं को जो परपीड़क होते हैं और अपराधी लोग होते हैं इनसे जो है नित्य जूझना पड़ता है, यानी कह सकते हैं कि रेगुलर बेसिस पे इनको जो है वो जूझना पड़ता है।
अगला क्वेश्चन हमारा है भाई, कैब सेवा प्रारंभ करने के पीछे का भाई कारण क्या था? एग्जैक्टली ये किस लिए था? समाज सेवा की भावना के लिए, महिलाओं की कठिनाई के लिए, या फिर सामाजिक दबाव, या फिर पारिवारिक विवशता? देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कैब सेवा जो प्रारंभ करने के पीछे यहाँ पे महिलाओं की कठिनाई थी, भाई इसी वजह से जो है ये कैब सेवा जो है वो स्टार्ट की गई थी। और यहाँ पे महिलाओं की कठिनाइयों को देखते हुए ये इसे ध्यान में रख के केवल उन्हीं की सुविधा के लिए जो है वो फारसी कैब सेवा जो है प्रारंभ की गई। और इसका उद्देश्य जो था, इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि भाई कामकाजी और ज़रूरतमंद जो महिलाएँ हैं उनको जो है अपने शहर में जो है वो सुरक्षित तरीके से जो है वो सफ़र कर सके और उसका जो है वो भरोसा उनको बना रहे। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है, रेवती रॉय ने एकदम नया रास्ता चुना, खतरों में कदम रखने का, लोगों की सेवा करने का, बीमार पति की देखभाल का, या फिर महिलाओं के लिए कैब संचालन का। अब इतनी देर से तो हम ये कर ही रहे हैं, तो अब आपको इसका आंसर तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। भाई रेवती रॉय जो है इन्होंने एकदम नया रास्ता जो है कामकाजी और ज़रूरतमंद महिलाओं के लिए स्टार्ट किया। क्या स्टार्ट किया? कैब स्टार्ट किया। तो ये जो सेवा है वो किस लिए होगी? ये सेवा जो है महिलाओं के लिए वरदान भी साबित हुई। और ये जो है वो इसका आंसर आपका भाई यही कहता है कि रेवती रॉय जो है वो एकदम नया रास्ता महिलाओं के लिए कैब संचालन का उन्होंने चुना, जिसके थ्रू महिला जो है वो सुरक्षित रूप से जा आ सके आराम से। किस ज़िंदगी को खतरों और आकांक्षाओं से भरा माना गया है? फारसी कैब संचालन की, कामकाजी महिलाओं की, महानगरों की, या फिर सड़क परिवहन की? देखिए सड़क परिवहन की जो ज़िंदगी है इन्हीं को जो है वो खतरों और आकांक्षाओं से भरा माना गया है, जहाँ प्रत्येक क्षण दुर्घटना होने की संभावना जो है वो बनी रहती है। यानी कि रोड पे जो है वो कौन कब कैसे किसके साथ क्या हो सकता है हम और आप भी नहीं डिसाइड कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे भाई बोलते हैं ना खुद ही अपना प्रिकॉशन लेके चले तो बहुत ज़्यादा बेटर होता है। अगला यहाँ पे दिया है भाई निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सबसे उचित उत्तर वाले विकल्प को भाई चुन के लिखना है। तो ये आपका जो है वो आपका पद्य दिया है, इसको आपको रीड आउट करना है। अब रीड आउट करने के बाद हम चलेंगे क्वेश्चंस की तरफ। बेसुध है मन कहकर कवि बताना चाहता है कि मन जो है वो क्या गाने लगता है, झूमने लगता है, पानी से भीग जाता है, या फिर मस्त हो जाता है। देखिए कवि का मन जो है वो गरजते बादल और घनघोर बरसात में इस टाइप से प्रसन्न है कि भाई यहाँ जो है वो मन जो है वो क्या है, बेसुध हो गया है। और इसी मन के बारे में कहकर कवि जो कहना चाहता है कि भाई मन जो है वो मस्त हो जाता है। तो यहाँ पे बेसुध है मन ये कह के कवि बताना चाहता है कि मन जो है वो मस्त हो जाता है, यानी कि आपका डी ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। अगला क्वेश्चन कहता है भाई खेत अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि सुबह हो गई है, वे नींद से जाग रहे हैं, उन्हें बहुत आनंद आ रहा है, या फिर सूर्य दिखाई नहीं दे रहा, या फिर सूर्य से जो सो जाने से उन्हें भी जो है वो नींद आ रही है। तो भाई खेत जो है वो अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं क्योंकि काव्यांश के हिसाब से खेत जो है यहाँ पे सूर्य के जाने से उन्हें भी जो है वो नींद आ रही है।
यानी कि भाई खेतों को भी नींद आती है और वो सूर्य के डूबने के बाद वो भी जो है वो सोने चले जाते हैं, इसीलिए जो है वो भी क्या कर रहे हैं, यॉविंग कर रहे हैं, यानी कि अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं। गरजते घन घनन घन घन में अलंकार कौन सा है? यहाँ पे देखिए घ घ घ तो बहुत बार आ चुका है। चलिए ये देख लेते हैं क्या ये रूपक अलंकार है या फिर श्लेष या फिर उपमा या फिर अनुप्रास। तो जब भाई ढेर सारे बार यहाँ पे घ का प्रयोग हो गया है, घन घगन एन घन घ घ घ घ बहुत बार आ गया है, तो यहाँ पे हम सबको पता है कि भाई जिस अलंकार में एक ही शब्द की आवृत्ति बार बार होती है वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास अलंकार होता है। तो सिंपल सी चीज़ें, यहाँ पे कौन सा अनुप्रास है, सॉरी यहाँ पे जो है वो अलंकार जो आपका दिया है वो है अनुप्रास अलंकार। और ये जो है एक ही वर्ण की आवृत्ति जब एक से अधिक बार हो जाती है तो वहाँ पे हम क्या कहते हैं, अनुप्रास अलंकार। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहीं अगर मैं बात करूँ श्लेष अलंकार, तो श्लेष में क्या होता है, श्लिष्ट पदों के अनेक अर्थों को जो है वो श्लेष कहते हैं। अब एक शब्द से अधिक जो इसके अर्थ निकलते हैं, एक से अधिक अर्थ प्रकरण में अपेक्षित होता है कि वहाँ भाई जो है ढेर सारे उसके अर्थ निकलेंगे, यानी कि एक ही वर्ड दिया होगा बट उसके मीनिंग जो है वो हज़ार हो सकते हैं, ठीक। तो वो हो जाता है आपका श्लेष। उपमा की बात करें तो भाई उपमा में दो वस्तुओं के समान धर्म के प्रतिरूप को जो है वो हम उपमा कहते हैं। यानी कि उपमा का अर्थ एग्जैक्टली होता है कि समता, तुलना या फिर बराबरी। जहाँ उपमेय से उपमान की तुलना की जाए वहाँ उपमा अलंकार होता है। अब यही बात करें भाई रूपक की, तो रूपक में देखिए जहाँ उपमेय में उपमान का आरोप होता है या फिर कह सकते हैं कि भाई उपमान और उपमेय का भेद हो, उसे ही हम क्या कहते हैं, रूपक अलंकार कहते हैं। तो यहाँ पे भाई अलंकारों की भी डेफिनेशन सोच गई हैं और यहाँ पे जो अलंकार यहाँ पे मेनली दिया था भाई आपका अनुप्रास अलंकार, क्योंकि जो है वो एक ही वर्ण की आवृत्ति जो है वो बार बार हो रही थी। अगला क्वेश्चन कहता है भाई कि मन की उपमा जो है वो किससे दी गई है? मोर से दी गई है, सावन से दी गई है, बादलों से या फिर वर्षा से। भाई काव्यांश के हिसाब से जो कवि है ना, कवि के द्वारा जो मन की उपमा है वो मोर से दी है। मन जो है वो किसकी तरह होता है? ये होता है आपका मोर की तरह। और जिस प्रकार से घनघोर बारिश से जो मोन, मोर का मन जो है वो प्रफुल्लित हो उठता है, उसी प्रकार से वह झूम उठता है, मानो उसी प्रकार से मन भी जो है वो प्रसन्न हो उठा है। इसी प्रकार से जो है वो कवि कहना चाहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि भाई लिपट कर सो गया सूरज, इसका जो भाव है कि भाई सूर्य क्या कर रही है, यानी थक गया है सूर्य या फिर छिप गया है या फिर खो गया या फिर नींद में है। तो एग्जैक्टली यहाँ पे कह गया है कि भाई लिपट कर सो गया सूरज, इसका यहाँ पे भाव जो बताया गया है भाई कि सूर्य जो है वो छिप गया है। क्या हो गया है? सूर्य जो है वो छिप गया है। और बरसात के मौसम में बादलों में अक्सर जो है सूर्य क्या हो जाता है, छिप ही जाता है। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन बी है वो हो जाएगा करेक्ट। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर किया करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पुरवाई से आशय है पूर्व की ओर बहने वाली पवन, मदमस्त करने वाली हवा, पूर्व से आने वाली वायु, पूर्व को बहने वाली नदी। तो देखिए यहाँ पे पुरवाई से जो आशय है वो हो जाएगा आपका, पुरवाई का आशय होता है पूर्व से आने वाली वायु, ना कि हवा, ठीक, वायु है ना, वायु, तो यहाँ पे हवा मत लिख के आ जाना, ठीक है। पूर्व को बहने वाली हवा भी हो सकता था यहाँ पे, लेकिन हवा देखिए बिल्कुल भी नहीं आएगा। पूर्व से आने वाली हम वायु कहेंगे यहाँ पे, पूर्व से आने वाली जो वायु है इसी को हम क्या कहते हैं, पुरवायु, अरे पुरवाई कहते हैं। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। तो भाई आज की वीडियो में गाइस बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।